Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे 3 मंथ बेबी की ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के बारे में। इस टाइम पे बच्चा अपने पेरेंट्स को या फिर उसके आसपास जो भी लोग रहते हैं जिन्हें वो डेली देखते हैं उन्हें पहचानना स्टार्ट कर देता है। सेकंड डेवलपमेंट जो आपको आपके बेबी में दिखाई देगा वो ये है कि अब आपका बेबी आवाज़ सुनने पर प्रतिक्रिया देना, यानी कि जो भी आवाज़ वो सुनेगा उस पर रिएक्ट करना वो स्टार्ट कर देगा। जब आप अपने बेबी से डेली सेम लैंग्वेज में बात करोगे, सेम चीज़ रिपीट करोगे, तो आप देखोगे कि आपका बेबी उन चीज़ों को समझना स्टार्ट करेगा और उस पर मुस्कुराना, खिलखिलाना वो स्टार्ट कर देगा। नेक्स्ट डेवलपमेंट आप अपने बेबी में देखोगे कि अब आपका बेबी जो आवाज़ वो सुन रहा है उसको वो सर्च करना स्टार्ट कर देगा। आप देखोगे जब आप अपने बेबी के सामने म्यूजिक चला रहे हो या फिर उससे बात कर रहे हो तो आपका बेबी नोटिस करेगा कि आवाज़ किधर से आ रही है और उसकी तरफ वो गर्दन घुमाने की या फिर उसकी तरफ ध्यान लगाने की वो कोशिश करेगा। अब उसका ध्यान उस तरफ जाना स्टार्ट हो जाएगा जहाँ से उसे आवाज़ आ रही होगी। एंड इसके अलावा आपका बेबी आपकी आवाज़ की भी नकल करने की कोशिश करेगा। एंड सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे बड़ा ग्रोथ एंड डेवलपमेंट आपको आपके बेबी में दिखाई देगा वो ये है कि अब आपका बेबी आपसे बातें करने की कोशिश करेगा। जी हाँ, इस टाइम पे बेबी आपसे बात करना स्टार्ट कर देता है, तो आप अपने बेबी से ज़्यादा से ज़्यादा बात कीजिए। आप देखोगे कि आपका बेबी आपको रिप्लाई कर रहा है। वो रिप्लाई वो अपनी लैंग्वेज में करेगा, वो आपको मुस्कुराहट के साथ कुछ बोलने की कोशिश करेगा, जैसे गिगलिंग वगैरह करेगा। अब हम बात करेंगे फिजिकल डेवलपमेंट की। तो फिजिकल डेवलपमेंट में सबसे पहली चीज़ जो आती है वो आती है नेक बैलेंस, यानी कि अपने हेड को बैलेंस बनाना। इस टाइम पे बच्चा अपने हेड को थोड़ा-थोड़ा बैलेंस बनाने लग जाता है। जब आप उन्हें पेट के बल लेटाओगे तो आप देखोगे कि आपका बेबी अब अपनी गर्दन को थोड़ा सा कंट्रोल करने की कोशिश करता है, हल्का हल्का ऊपर करने की कोशिश करता है एंड कुछ सेकंड्स के लिए वो बैलेंस भी बना पाएगा। नेक्स्ट चेंज जो आपको आपके बेबी में दिखाई देंगी वो ये है कि इस टाइम पे आपका बेबी अपने जो शरीर का वेट होता है उसे अपने हैंड पे कंट्रोल करने की कोशिश करता है, यानी कि उसे संभालने की कोशिश करता है। जब आप अपने बेबी को पेट के बल लेटाओगे तो आप देखोगे कि आपका बेबी अपने हाथों को आगे करके थोड़ा-थोड़ा अपना शरीर का वजन उस पर डाल के उठने की कोशिश करेगा। नेक्स्ट डेवलपमेंट जो आपको आपके बेबी में दिखाई देगा वो ये है कि अब आपका बेबी मुंह में हाथ डालना स्टार्ट कर देगा। ये बिल्कुल नॉर्मल है। इस टाइम पे बच्चे क्या करते हैं, अपने हाथ को मुंह में डालना स्टार्ट कर देते हैं, यानी कि थंब सकिंग। अगर आपको दिखाई देता है कि आपका बेबी मुंह में हाथ डाल रहा है तो ये बिल्कुल नॉर्मल है। इस एज में बच्चे ये करना स्टार्ट करते हैं, ये उनके एक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट का ही पार्ट होता है। बस आपको ये ध्यान में रखना है कि जब आपका बेबी आपका अपना हाथ मुंह में डाल रहा है तो उसके हाथ हमेशा क्लीन रहे। अब हम बात करेंगे बेबी के सोशल एंड इमोशनल डेवलपमेंट के बारे में। सबसे पहली चीज़ आती है कि अब बच्चा आपके जाने पहचाने चेहरे को देखकर मुस्कुराना स्टार्ट कर देता है। तीसरे महीने तक होते होते शिशु लोगों को जिनके साथ वो रहता है, पेरेंट्स या उनके नियर डियर बाई जिन भी फेस को वो डेली देखते हैं, उन्हें देखकर वो मुस्कुराना स्टार्ट कर देता है।
नेक्स्ट डेवलपमेंट जो आपका बेबी इस टाइम पे अचीव करेगा वो ये है कि अब वो लोगों के साथ खेलना या आपके साथ खेलना वो स्टार्ट कर देगा। इस टाइम पे आप अपने बेबी के साथ पीके बू गेम खेल सकते हो। एंड इस टाइम पे बच्चों को गेम खेलना बहुत पसंद आता है। आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने बेबी के साथ खेलिए। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन दबाना तो बिल्कुल मत भूलिए।